हाय, उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। देखिए, आप में से काफ़ी सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जो कि 2024 में इंटरमीडिएट पास कर चुके हैं और उनको जो है ग्रेजुएशन में एडमिशन लेना है, जैसे कि आपको बीए करना है, बीएससी करना है या फिर बीकॉम करना है। तो उसके लिए बिहार में जो है अलग-अलग यूनिवर्सिटी चलती है, जिसके माध्यम से इनका जो एडमिशन है अलग-अलग डेटों पे जो है एडमिशन कराई जाती है। तो अलग-अलग यूनिवर्सिटी का जो है वीडियो कवर कर पाना थोड़ा सा मुश्किल होता है। तो इस वीडियो में हम एक ऐसा पोस्ट लिखे हुए हैं जिसके माध्यम से सभी यूनिवर्सिटी का जो लिंक है आवेदन करने का, और इसके साथ ही साथ उसमें जो भी आवेदन करने का डेट है जिस यूनिवर्सिटी का आया हुआ है उसको हमने मेंशन किया हुआ है। आप अपने सुविधा अनुसार जिस भी यूनिवर्सिटी से अपना ग्रेजुएशन करना चाहते हैं, मतलब कि B A, B S C, B com करना चाहते हैं, उसके अकॉर्डिंग अपना डेट को देखेंगे और वहीं जो है लिंक मिलेगा जिसके माध्यम से आप आवेदन भी कर पाएंगे। तो पूरी जानकारी इस वीडियो में हम कवर करेंगे, कौन सी यूनिवर्सिटी में जो है आवेदन शुरू हुआ है, क्या उसका डेट है, कौन सी यूनिवर्सिटी में शुरू नहीं हुआ है और क्या कुछ अपडेट है। तो प्लीज़ वीडियो शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखेंगे और साथ ही साथ जो डॉक्यूमेंट लगता है ना, उस डॉक्यूमेंट के रिगार्डिंग भी हम बात करेंगे, कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपके पास होनी चाहिए फॉर्म को भरने के लिए। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं।
देखिए, ऑनलाइन आवेदन करने का जो लिंक है और डेट है आपको easy to net dot com पे मिलेगा। तो आपको जो है easy to net dot com search करना है। फर्स्ट में जो आपको website देखने को मिलेगा इसको यहाँ से ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आप सभी जानते हैं कि जो भी वैकेंसी आती है, सरकारी योजना आता है, उसकी सभी जानकारी दी जाती है और एडमिशन की भी जानकारी दी जाती है। तो यहाँ पे देखेंगे तो आपको जो है अभी कहीं लिंक नहीं मिलेगा, तो आपको यहाँ पे सर्च करना होगा Bihar Graduation Admission. तो यहाँ पे सर्च करेंगे बिहार ग्रेजुएशन, तो इस तरह से आपके सामने एक पोस्ट खुलेगा जिसमें आप बीए करना चाहते हैं, बीएससी करना चाहते हैं, बीकॉम करना चाहते हैं। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि जो भी बारहवीं पास किए हुए हैं वो बिहार के अलग-अलग जो यूनिवर्सिटी होता है उसका लिस्ट भी दिखाएंगे। तो उससे आप ग्रेजुएशन करना चाहते हैं तो कैसे एडमिशन कर सक एडमिशन करवा सकते हैं और कौन सी यूनिवर्सिटी में जो है कब से एडमिशन शुरू हो रही है, किस में शुरू हुआ है, किस में नहीं हुआ है, सभी जानकारी बताएंगे। ठीक है, तो इस पोस्ट को ओपन कर लेना है। इसका जो लिंक है हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उपलब्ध करवा दिया हुआ है, वहाँ से भी क्लिक करके आ सकते हैं। अब इसको यहाँ से ओपन करेंगे तो इसमें फ़ायदा ये है ना कि सभी यूनिवर्सिटी का जो है लिंक और डेट आपको देखने को मिल जाएगा। ठीक है, तो नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपका जो सेशन रहेगा 2024-28 रहेगा, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि ग्रेजुएशन के साथ साथ जो पीजी है ना आपका चार साल में कराया जा रहा है। तीन साल में आपका ग्रेजुएशन होगा और अच्छे परसेंटेज आप लेकर आएंगे, जैसे कि सेवन पॉइंट फाइव आपका सी जी पी ए रहेगा, तो आपका एक साल में ही आपका जो एम कॉम होता है या फिर आपका पीजी होता है वो पीजी आपका करा दिया जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से चार साल में ही आपका ग्रेजुएशन भी हो जाएगा और पीजी भी हो जाएगा। एप्लीकेशन फी जो है अलग-अलग होता है, किसमें छः सौ रुपया लगता है, किसी में पंद्रह सौ रुपया लगता है। तो अलग-अलग यूनिवर्सिटी का जो है अलग-अलग चार्ज होता है। फॉर्म फिलअप होता है तो उस समय क्लियर हो पाता है। बाकी आप बारहवीं पास कर चुके हैं और अपना जो है जो भी ग्रेजुएशन है वो करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। सकते हैं कि दो सेमेस्टर आप पूरा करते हैं तो आपको जो है अंडर ग्रेजुएट का जो है सर्टिफिकेट मिल जाता है। चार सेमेस्टर पूरा करते हैं, एक सेमेस्टर एक साल में दो सेमेस्टर होता है, तो चार सेमेस्टर मतलब दो साल पूरा करते हैं तो आपको जो है अंडर ग्रेजुएट का जो है डिप्लोमा का मिल जाता है।
और छः सेमेस्टर आप पूरा करते हैं तो आपको जो है ग्रेजुएशन का जो बैचलर होता है ना, जो ग्रेजुएशन आपका होता है वो कंप्लीट हो जाता है, यानी कि तीन साल में। और वही आठ सेमेस्टर कंप्लीट करते हैं, एक साल और कंप्लीट कर लेते हैं तो आपका जो है पीजी का भी सर्टिफिकेट डिग्री मिल जाता है, ठीक है। यहाँ पे हम बात करें इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट की, तो आपके पास आधार कार्ड, दसवीं और बारहवीं का जो मार्कशीट सर्टिफिकेट है वो होनी चाहिए। फिर यहाँ पे चरित्र प्रमाण पत्र होना चाहिए, बैंक खाता होनी चाहिए, जाति प्रमाण पत्र होनी चाहिए, निवास होनी चाहिए। इसके साथ ही साथ आपके पास जो भी कॉलेज लिविंग सर्टिफिकेट होता है वो भी आपके पास होनी चाहिए। तो अपने जहाँ से भी आपने पढ़ाई किया हुआ है वहाँ से आप ले सकते हैं। तो ये सारे जो है डॉक्यूमेंट मैंडेटरी होता है जो कि एडमिशन कराते समय आपको देना होता है। ये डॉक्यूमेंट आप बनवा कर जरूर रख लेंगे क्योंकि लगने वाला है। उसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पे देखिए अलग अलग जो है यूनिवर्सिटी में आप सभी जानते हैं कि बिहार में दस या बारह या बहुत सारी यूनिवर्सिटी है। हमने जो है ग्यारह यूनिवर्सिटी को यहाँ पे कवर किया हुआ है, जिसमें आप यहाँ पे देख सकते हैं। हालांकि नीचे आएंगे तो जो भी बिहार में All University है उसका लिस्ट हमने दिया हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे देखेंगे जो ग्रेजुएशन वाला फॉर्म फिलअप होता है उसमें यूनिवर्सिटी का लिस्ट देखेंगे तो बहुत सारे यहाँ पे यूनिवर्सिटी दिया गया है, ठीक है। देख सकते हैं कि अलग अलग यहाँ पे यूनिवर्सिटी है जिसमें आप एडमिशन लेना चाहते हैं उसकी जानकारी आपको खुद से सर्च करना पड़ेगा, ठीक है। तो इस तरह से देख लेंगे कि आपके एरिया में जो है कौन सा यूनिवर्सिटी चलता है जहाँ से आप अपना करना चाहते हैं। अब यहाँ पे कुछ हमने यूनिवर्सिटी का जो है लिस्ट दिया हुआ है जो कि पॉपुलर है जिसमें आपका एडमिशन होता है। जैसे कि सबसे पहले हम मुंगेर की बात करें तो मुंगेर यूनिवर्सिटी के में अगर आप आवेदन लेना चाहते हैं तो छः अप्रैल से ही आवेदन शुरू कर दिया गया है। बीस अप्रैल तक जो है फॉर्म फिलअप होने वाला है। यहाँ पे लिंक मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इसकी सभी जानकारी यहाँ पे देखने को मिल जाएगा और नीचे आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि अप्लाई करने का भी लिंक मिल जाएगा। यहाँ पे क्लिक करके सीधे आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि मान लीजिए आप अगर पटना यूनिवर्सिटी से करना चाहते हैं तो अठारह अप्रैल से शुरू होने की संभावना है, जो कि अभी क्लियर नहीं है। शुरू होगा तो वीडियो आ जाएगा, या फिर यहाँ पे आकर आप चेक कर लेना, यहाँ पे लिंक हम उपलब्ध करवा देंगे। हालांकि ये लिंक जो है इनके ऑफिशियल पोर्टल का है, पोर्टल पे आप चले जाएंगे। हालांकि सभी यूनिवर्सिटी का जो लिंक है हमने दे दिया हुआ है, जिस पे जाकर आप समय समय पे नोटिस बोर्ड में चेक करते रहेंगे। उसके बाद जो पाटलिपुत्र यूनिवर्सिटी है उसमें दो मई से शुरू होने की संभावना है। बाकी यहाँ पे ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी है उसमें बीस चार से लेकर उनतीस पाँच दो हज़ार चौबीस के बीच में आपका जो है फॉर्म फिलअप होगा। इसके लिए नोटिस भी जारी कर दिया गया है। देख सकते हैं कि चार वर्षीय जो भी स्नातक करना चाहते हैं वो बीस अप्रैल से लेकर उनतीस पाँच दो हज़ार चौबीस तक सामान्य शुल्क के साथ अपना आवेदन कर सकते हैं और विलंब शुल्क के साथ तीस पाँच से लेकर इकतीस पाँच के बीच में कर सकते हैं। तो इस तरह से नोटिस आता रहता है और उसको हम यहाँ पे अपडेट करते रहते हैं। तो फिलहाल ये यूनिवर्सिटी का जो है आवेदन का जो डेट है वो आया हुआ है। बाकी धीरे धीरे जैसे ही यूनिवर्सिटी का आवेदन का डेट और आवेदन शुरू होता है तो यहाँ पे अपडेट की जाएगी। तो आप देख लेंगे जहाँ से भी आप करना चाहते हैं उस यूनिवर्सिटी के सामने आकर आप यहाँ पे चेक करते रहेंगे और लिंक भी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे कि मुंगेर के चालू है तो यहाँ पे हमने लिंक दे दिया हुआ है। एक बात समझ लीजिए, ठीक है, अप्रैल के अंतिम सप्ताह में, ठीक है, और मई के फर्स्ट वीक में सभी यूनिवर्सिटी में जो है आवेदन ऑलमोस्ट यहाँ पे शुरू हो जाएंगे, ठीक है। तो अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो पूरी तरह से अपना तैयारी करके रखना है। जो भी डॉक्यूमेंट यहाँ पे बताया जा रहा है, जैसे कि मैंने आपको डॉक्यूमेंट बताया, वो डॉक्यूमेंट यहाँ पे रेडी करने हैं और अपना डॉक्यूमेंट जो है अपने पास सुरक्षित रखने हैं। जैसे ही यहाँ पे आवेदन होता है, जैसे कि अप्रैल के लास्ट वीक में या फिर मई के फर्स्ट वीक में, तो आप यहाँ पे आवेदन कर पाएंगे। हालांकि यहाँ पे आप ज़रूर आएंगे, हम लिंक यहाँ पे दिए, दिए, दिए हुए हैं जिस पे क्लिक करके आएंगे तो जो भी यूनिवर्सिटी का आवेदन शुरू होगा उसका प्रॉपर डेट मिलेगा, लिंक मिलेगा जिसके माध्यम से आप फॉर्म को भर पाएंगे। तो अभी जिनका डेट ऑलमोस्ट आ चुका है उनका मैंने अपडेट कर दिया हुआ है, बाकी जिनका आएगा धीरे धीरे उन सभी का जो यहाँ पे अपडेट करा दी जाएगी।
तो जैसे कि आपने देखा कि मैंने जो है कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करवाया हुआ है। अलग अलग वीडियो बना पाना थोड़ा सा मुश्किल होता है, हालांकि अलग अलग यूनिवर्सिटी का कहेंगे तो अलग अलग हम वीडियो लाएंगे जिसमें बताएंगे किस तरह से आपको फॉर्म को भरना है। हालांकि हमने आपको एक डेट बताया कि आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है अप्रैल के लास्ट वीक में या फिर मई के फर्स्ट वीक में सारे यूनिवर्सिटी का जो है मोस्ट यहाँ पे शुरू हो जाएंगे। तो इस तरह से मैंने जो है सभी जानकारी स्टेप बाय स्टेप बताने की कोशिश किया हुआ है। वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिएगा और जो हमने लिंक दिया हुआ उस पर क्लिक करके चेक करते रहिएगा कि कौन सा यूनिवर्सिटी का जो डेट है वो आ चुका है, आवेदन शुरू हुआ है कि नहीं हुआ है, तो वहाँ से आप प्रॉपर चेक करते रहेंगे। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप जहाँ भी रहें सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।